फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Pharma MCQ में। तो देखिए हमने जो ये आ, जो 5000 MCQs की सीरीज़ स्टार्ट करी हमारे आ, जो उड़ीसा में फार्मासिस्ट का और जो मल्टीपर्पज़ हेल्थ वर्कर के जो एग्ज़ाम्स होने वाले हैं अगस्त में, है ना, तो उसके लिए आ, इसमें हमने बहुत सारा लगभग सारा ही सिलेबस हमने कवर कर लिया है ना। तो इसके देखिए 4300 प्लस क्वेश्चंस हम लोग कवर कर चुके हैं। अभी थोड़ा सा सिलेबस मतलब थोड़े से ही इसमें रहता है, वो हम कंप्लीट कर लेंगे। ओके, तो जितना हो सके उतना ये जो वीडियोस हैं बहुत ही सारा लगभग सिलेबस मैंने कंप्लीट कर दिया। MCQ के थ्रू टॉपिक बहुत ही अच्छे से मैंने आपको रिवाइज कराया है। तो हमारा जो डिप्लोमा का स्टैंडर्ड सिलेबस होता है उसी के अकॉर्डिंग मैंने इसमें सारे वीडियोस बनाए हैं, है ना। तो ये उड़ीसा के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, साथ साथ में आपके जितने भी गवर्नमेंट फार्मासिस्ट एग्जाम्स होते हैं सभी में आपका डिप्लोमा का ही सिलेबस फॉलो होता है, तो आप सभी के लिए इसको फॉलो कर सकते हैं। स्टेट का या सेंट्रल लेवल का आपका फार्मासिस्ट का एग्जाम है तो, और अभी जो है हमारा डिप्लोमा का एग्जिट एग्जामिनेशन भी हमने पास करना होता है ना, तो एग्जिट एग्जामिनेशन होगा तो उसके लिए भी आप इस सीरीज़ को फॉलो कीजिए। बहुत ही बेहतरीन इसमें वीडियोज़ है, बहुत ही अच्छे से आपका प्रैक्टिस होगा, बहुत अच्छे से प्रैक्टिस होगा आपका। ओके, हाँ, तो देखिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। हमने cells and tissues स्टार्ट करा था तो सेल्स के क्वेश्चंस हमने कवर कर लिए थे ना, तो अभी टिश्यूज़ वाले क्वेश्चंस इसमें हम देख लेते हैं। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। और देखिए ये जो आप पूरा सीरीज़ है इसका आपको पीडीएफ चाहिए तो मेरी वेबसाइट PHARMA MCQ dot in पर मैंने क्रैश कोर्स चला के रखा है, उड़ीसा के लिए भी है उसमें, तो उसमें जो कोर्सेज हैं उसमें ये पीडीएफ मैंने अवेलेबल कराया हुआ है। ओके, तो आप चाहें तो वो कोर्सेज भी ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, और तो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पे नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि जो आने वाले वीडियोस होते हैं उनके नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिल सके, है ना। तो ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी में हमारा इसके बाद ब्लड वाला टॉपिक रहता है, फिर एचएपी कंप्लीट हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन है adipose tissue is an example of. देखिए आपके जो टिश्यूज आप लोग पढ़ते हो तो कितने टाइप के पहले तो टिश्यूज होते हैं, चार पढ़ते हो ना। आपका एपिथेलियल टिश्यू होता है, कनेक्टिव टिश्यू होता है, मस्कुलर टिश्यू होता है, नर्वस टिश्यू होता है। चार टाइप के टिश्यूज होते हैं, है ना। सेल्स से मिलके टिश्यू बनते हैं, है ना। कहते हैं कि जो एडिपोज टिश्यू किसका एग्जाम्पल है, कनेक्टिव मसल मतलब कि मस्कुलर, एपिथेलियल या नर्वस। तो एडिपोज टिश्यू है, ब्लड है, लिम्फ है, ये सारे ना आपके कनेक्टिव टिश्यू में आते हैं। किसमें आते हैं? कनेक्टिव टिश्यू। नहीं तो विच इज फ्लैट स्ट्रक्चर, तो कौन सा टिश्यू है इसमें से जो फ्लैट, जिसकी सेल्स फ्लैट होती है, शेप उनकी फ्लैट होती है। स्क्वैमस टिश्यू है, क्यूबॉइडल है, ट्रांजिशनल है, कोल्यूमनार है।
जो फ्लैट शेप की सेल्स होती है ना वो हमारे स्क्वैमस में होती है। जो हमारा एपिथेलियल टिश्यू होता है ना, तो उसमें आपके एपिथेलियल टिश्यू के ही टाइप्स होते हैं भाई। आपका जो है स्क्वैमस होता है, क्यूबॉइडल, ट्रांजिशनल, कोलुमनार। तो स्क्वैमस में ना फ्लैट शेप की सेल्स होती हैं। ओके ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? In the context of simple epithelial tissue of human body, simple epithelial tissue की बात हो रही है, which epithelial cells called pavement epithelial cells. देखिए ये क्वेश्चन तीन से चार एग्जाम में आया, एम्स रायपुर में आया, उसके बाद और भी दो तीन एग्जाम हुए, उनमें भी same as it is question पूछा गया कि भाई ये जो पेवमेंट एपिथेलियल वाला, कि भाई सिंपल एपिथेलियल टिश्यू जो होता है तो कौन सा एपिथेलियल को आप पेवमेंट एपिथेलियल सेल्स कहोगे, स्क्वैमस को, क्यूबॉइडल को, सिलिएटेड को, कोलुमनार को, है ना। तो पेवमेंट जो है हम स्क्वैमस को ही कहते हैं, जो स्क्वैमस एपिथेलियल है आपका उसी को ही पेवमेंट एपिथेलियल भी कहते हैं। ओके, नेक्स्ट है tissue system composed of neurons and neuroglia. Neurons and neuroglia cells किसमें होते हैं ये? Muscular tissue, epithelial, connective, nervous. तो नर्वस टिश्यू जो आप पढ़ते हो उसमें आपका क्या आता है? न्यूरॉन्स आता है और न्यूरोग्लिया सेल्स आती हैं, है ना। तो न्यूरॉन्स और न्यूरोग्लिया आपके मस्कुल जो नर्वस टिश्यू के पार्ट हैं, option D. The type of epithelium that is found lining internal organ, internal जो बॉडी कंपार्टमेंट को लाइन करेगा, ब्लड वेसल्स की लाइनिंग में, लंग्स की, सबकी लाइनिंग में, जो इनकी लाइनिंग है ना, तो उनमें कौन सा टिश्यू है? लंग्स की लाइनिंग हो गया, ब्लड वेसल्स की लाइनिंग हो गया, इंटरनल बॉडी कंपार्टमेंट की लाइनिंग हो गया। Simple squamous, stratified squamous, simple cuboidal, stratified cuboidal. तो इनमें ना स्क्वैमस होता है, कौन सा सिंपल स्क्वैमस टिश्यू आपका पाया जाता है। एपिथेलियल टिश्यू जो होता है उसमें आपका जो है आ, सिंपल और कंपाउंड आप लोग पढ़ते हो, तो सिंपल में जैसे सिंपल स्क्वैमस है ना, तो आपका सिंपल स्क्वैमस जो होता है ना, ये हमारे आ, जो लाइनिंग में ब्लड वेसल की लाइनिंग हो गई, इंटरनल बॉडी कंपार्टमेंट की लाइनिंग होगी, लंग्स की लाइनिंग, इन सब में सिंपल स्क्वैमस आपका एपिथेलियल प्रेजेंट है। नेक्स्ट है muscles that is located in the walls of hollow internal organ. जो हमारे होलो इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं उनकी वॉल्स में कौन सी मसल्स होते हैं? तो जो आप मस्कुलर टिश्यू पढ़ते हो ना, उसमें आपका skeletal muscles, smooth muscles, cardiac muscles आता है। तो उनके ऊपर क्वेश्चन है कि जो आपके होलो इंटरनल ऑर्गन्स की वॉल्स में ना आपका कौन सा होता है, हमारा स्मूथ मसल्स प्रेजेंट होता है। स्मूथ मसल्स जो हमारा इनवॉल्यूंट्री होता है, बाकी स्केलेटल मसल्स वॉल्यूंट्री होता है, कार्डियक मसल्स भी इनवॉल्यूंट्री होता है, कार्डियक हमारे हार्ट के मसल्स होती है, है ना। तो ऑप्शन बी मेरे हिसाब से आपको समझ आ गया। जैसे टाइप ऑफ मस्कुल मसल्स टिश्यू, तो मस्कुलर टिश्यू जो है मसल टिश्यू बोल दीजिए, कितने टाइप के होते हैं? तो देखिए स्मूथ मसल होता है, ये फाइब्रस नहीं होगा, ये सिंपल स्क्वैमस मसल्स में नहीं होता। बोन कार्टिलेज ये आपका कनेक्टिव में आता है, तो ये skeletal smooth and cardiac muscles होती है ना, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है which of the following statement is not true regarding skeletal muscles. Skeletal muscles जो होते हैं उसके बारे में कौन सा गलत है, नॉट ट्रू पूछा है ना, फॉल्स पूछा है। स्केलेटल मसल्स स्ट्रिएटेड, तो स्ट्रिएशंस होती है, मतलब कि लाइनिंग, ऐसे धारियां होती हैं, मतलब स्ट्रिएशंस स्केलेटल मसल्स में बिल्कुल सही लिखा हुआ है। फिर कह रहा स्केलेटल मसल्स इनवॉल्यूंट्री, देखिए इनवॉल्यूंट्री नहीं होती, स्केलेटल मसल्स वॉल्यूंट्री होती है, तो गलत में तो ऑप्शन बी ही गलत है। फिर आपका स्केलेटल मसल्स मल्टी न्यूक्लिएटेड होती है, बिल्कुल सही है। Skeletal muscles are under conscious control में होती है, ये भी सही है। जैसे आप अपने हाथ को मूव कर रहे हो, पैर को मूव कर रहे हो, ये आपका वॉलंटरी मूवमेंट है ना, तो ये स्केलेटल मसल्स कंट्रोल कर रही है, तो ये इनवॉलंटरी होता है, यही गलत लिखा हुआ है। ऑप्शन बी मेरे हिसाब से क्लियर हो चुका है आपको। ऐसे which of the following muscle tissue can be control voluntarily. Voluntary कौन सा मसल टिश्यू होता है? वॉल्यूंट्री जो हमारा विल हमारे अकॉर्डिंग होता है, जैसे हम आ, हाथ को मूव कर रहे हैं, है ना, तो ये हमारा वॉल्यूंट्री कंट्रोल में है। तो ये स्केलेटल मसल्स जो होती है ना वो वॉल्यूंट्री होती है। तो स्मूथ मसल्स तो इनवॉल्यूंट्री है, कार्डियक भी इनवॉल्यूंट्री है, स्केलेटल आपका जो है वॉल्यूंट्री कंट्रोल में होता है। नेक्स्ट है Schwann cells are present in nervous tissue, muscle tissue, connective tissue, all. तो आपका जो नर्वस टिश्यू होता है ना उसमें आपके श्वान सेल्स प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट है ब्लड क्या है? कनेक्टिव टिश्यू है, एपिथेलियल टिश्यू है, मस्कुलर टिश्यू है, नर्वस टिश्यू है। ब्लड किस में आता है? हमारा कनेक्टिव टिश्यू में आता है। ओके, नेक्स्ट है epithelium which forms the inner wall of blood vessels की इनर वॉल में मैंने आपको कौन सा बताया, लाइनिंग में लंग्स की, ब्लड वेसल्स की, है ना, तो आपके इनकी इनर वॉल में कौन सा एपिथेलियम है? स्क्वैमस है, क्यूबॉइडल है, सिलिएटेड नन। तो आपका स्क्वैमस होता है, सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम प्रेजेंट होता है ब्लड वेसल्स की इनर वॉल में, है ना। नेक्स्ट है longest muscles in the body, deltoid, rectus abdominis, sartorius, biceps. तो ये सार्टोरियस जो है ना ये लॉन्गेस्ट मसल होता है बॉडी का। Which of the following is not part of neuron के पार्ट नहीं है। देखिए न्यूरॉन जो होता है उसमें एक्सोन बिल्कुल होता है, डेंड्रॉन होता है, सेल बॉडी होता है, हीमोग्लोबिन इसका कोई पार्ट नहीं होता है ना। तो देखिए आपका ये सेल बॉडी न्यूरॉन में देखिए आपका ये सेल बॉडी होता है, इसे सोमा बोल, ऐसे लग बनाइए, ये सेल बॉडी है, सोमा बोल दीजिए। ये आपका जो है एक्सोन है, इलोंगेटेड पार्ट है ना, यहाँ पे ये एक्सोन टर्मिनल होता है और यहाँ पर ये शॉर्ट ब्रांचेस होती है जिन्हें आप क्या कहते हो, डेंड्राइट्स बोलते हो। ओके, तो और ये आप देख लेना। ओके, तो ऑप्शन जो है हमारा हीमोग्लोबिन नहीं होता। Dash is basic unit of contraction in skeletal and cardiac muscles में कॉन्ट्रैक्शन की बेसिक यूनिट मायोफाइब्रिल्स है, एक्टिन एंड मायोसिन है, टेंडन्स या सार्कोमियर। तो बेसिक यूनिट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन जो होता है स्केलेटल और कार्डियक मसल्स में that is sarcomere. Next, which of the following part of neuron receive information from other neurons. एक न्यूरॉन दूसरे न्यूरॉन से इंफॉर्मेशन रिसीव करता है ना, तो कौन सा पार्ट होता है न्यूरॉन का जो रिसीव करता है इंफॉर्मेशन? तो हमारा जो प्रोजेक्शंस होती है ना, मैंने आपको आ, जो आपका आ, ये प्रोजेक्शंस बताई थी ना, यहाँ पर होती है, है ना, तो ये आपकी होती है प्रोजेक्शंस को आपने डेंड्रोन्स, डेंड्राइट्स कहा ना, तो आपका ये डेंड्राइट्स जो होते हैं ना, यही क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन रिसीव करते हैं दूसरे न्यूरॉन से, है ना। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, डेंड्राइट हो जाएगा। डेंड्राइट से इंफॉर्मेशन सेल बॉडी के पास आएगी, वहां से एक्सोन, फिर एक्सोन टर्मिनल। ओके, तो आपका ऑप्शन बी मेरे हिसाब से समझ आ गया। Next, which of the following element is used for contraction of muscles. Muscles के कॉन्ट्रैक्शन के लिए कौन सा एलिमेंट है, है ना, कौन सा एलिमेंट कॉन्ट्रैक्शन कराएगा मसल्स का? सोडियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, मैग्नीज। तो आपका कैल्शियम जो होता है मसल्स की कॉन्ट्रैक्शन कराता है। Hypoglossal nerve is concerned with, तो हाइपोग्लोसल नर्व जो है ये किससे रिलेटेड है? चूइंग से, मूवमेंट ऑफ टंग है, फेशियल एक्सप्रेशन है या मूवमेंट ऑफ आई बॉल है, है ना। तो आपकी जो क्रेनियल नर्व्स होती है, ट्वेल्व पेयर क्रेनियल नर्व्स पढ़ते हो तो उसी से रिलेटेड है आपका हाइपोग्लोसल नर्व। तो आपको उपटा फगवा से मैंने आपको बता भी रखा है, फग वी ए एच, फग वाह वी है ये, वी ए एच, तो एच लास्ट वाली हाइपोग्लोसल नर्व होती है। तो किस रिलेटेड है? Chewing, movement of tongue, facial expression या आई बॉल की मूवमेंट। तो आपके जो टंग की मूवमेंट हो से कंसर्न्ड होती है, ऑप्शन बी हो जाएगा हाइपोग्लोसल। जैसे मेजर प्रोटीन जो है कनेक्टिव टिश्यू में मेजर प्रोटीन क्या है? कोलाजन है, मायोसिन है, केराटिन है, ग्लोबुलिन है। तो कनेक्टिव टिश्यू जो है इसका मेजर प्रोटीन हमारा कोलाजन होता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है Nissl's bodies are present in, तो न्यूरॉन्स में, नेफ्रॉन्स, नेफ्रॉन्स तो आपका किडनी का जो है, है ना, उसमें नेफ्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं किडनी में। स्प्लीन दिया है, लंग्स दिया है। तो नीजल बॉडीज या नीजल ग्रेन्यूल्स जो हुए हैं ये हमारे न्यूरॉन्स में प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट है junction between two nerve is called, दो नर्व के बीच में जंक्शन को क्या कहोगे? साइनाप्स कहोगे, गैंग्लियन कहोगे, डेंड्राइट कहोगे या एंड प्लेट कहोगे?
जो दो नर्व के बीच में जंक्शन है ना, तो उसे क्या कहेंगे हम? साइनाप्स इसे कहा जाएगा। ऑप्शन आपका ए हो जाएगा साइनाप्स। Next, which of the following is not a function of connective tissue found in the human body? Connective tissue का फंक्शन नहीं है। देखिए, it provide support and protect the body and its organ. तो सपोर्ट प्रोवाइड करता है, प्रोटेक्ट करेगा बॉडी को, ऑर्गन्स को। It provide immunity to the body. It store energy as reserve fat, जिसे आपका एडिपोज टिश्यू है, है ना, एनर्जी स्टोर करता है। It initiate and transmit action potential that helps coordinate body activity. तो ये नहीं होता फंक्शन, ऑप्शन फोर नहीं होगा। बाकी तीनों फंक्शन आपके कनेक्टिव टिश्यू के होते हैं। नहीं तो ट्वेल्थ क्रेनियल नर्व, तो आपने हाइपोग्लोसल नर्व देखी थी ना ट्वेल्थ वाली अभी, associated with movement of tongue, बिल्कुल से मूवमेंट ऑफ टंग से एसोसिएटेड होती है। अच्छा कौन सी होती है वही तो पूछी है ना, नाम ही तो पूछा है। फेशियल, हाइपोग्लोसल, मैंडिबुलर, ग्लोसोफेरिंजियल, तो मैंने बता ही दिया आपको, हाइपोग्लोसल होता है ऑप्शन टू, है ना। तो उपटा फेगवा से आप याद रखते हो, ऑल्फैक्टरी फर्स्ट वाली, फिर ऑप्टिक, फिर ओक्यूलोमोटर, फिर trochlear, apathetic, trigeminal, abducens, facial, auditory या वेस्टिबुलोकॉक्लियर, ग्लोसोफेरिंजियल, वैगस, एसेसरी नर्व और हाइपोग्लोसल। ठीक है, तो ये ट्वेल्व हमारा ट्वेल्व पेयर होता है क्रेनियल नर्व का। Next, which of the following cranial nerve is called facial nerve? तो फेशियल कौन सी है? उपटा, ये एफ ए जी, फगवाहा, वी एच। तो फेशियल देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात पे फेशियल आ रही है। कौन सी है फेशियल? सेवन्थ वाली होती है ना, क्रेनियल नर्व सेवन को हम फेशियल नर्व भी कहते हैं, option C. Which of the following type of neuron carry impulse from sense organ से brain and spinal cord? Sense organs जो होते हैं वहाँ से जो इम्पल्स है उनको सी एन एस की तरफ लेके जा रहे हैं ना, तो ये हमारे सेंसरी न्यूरॉन्स होते हैं, इनको एफरेंट न्यूरॉन्स भी कहते हैं, जो इंफॉर्मेशन सेंस ऑर्गन से सी एन एस की तरफ लेके जाते हैं। सी एन एस से जब इफेक्टर ऑर्गन की तरफ लेके जाएंगे वो हमारे मोटोर न्यूरॉन्स होंगे, उनको इफरेंट न्यूरॉन्स भी कह सकते हो, है ना। तो इसमें ये सेंसरी होगा, ऑप्शन सी होगा, है ना, sensory neurons, option C. Sensory neurons carry करते हैं impulse from receptors in the sense organ से सी एन एस की तरफ, और motor neurons carry impulse from CNS से इफेक्टर की तरफ। ओके, सार्कोलिमा रेफर्स टू, तो सार्कोलिमा क्या है? साइटोप्लाज्म ऑफ स्केलेटल मसल्स। तो साइटोप्लाज्म को तो सार्कोप्लाज्म कहोगे, स्केलेटल मसल्स का साइटोप्लाज्म को क्या कहोगे? सार्को, सार्कोप्लाज्म।
Mitochondria of skeletal muscle sarcosome कहोगे इसको। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो स्केलेटल मसल्स का है उसको सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहोगे। Membrane of skeletal muscle is known as sarcolemma. Okay, option D right हो जाएगा। Short branching process of neuron is termed as, तो शॉर्ट ब्रांचिंग प्रोसेस जो थी है ना, वो उन्हें क्या नाम दिया आपने? सेल बॉडी जो था है ना, यहाँ से ये आपका इलोंगेटेड पार्ट एक्सोन हो गया, यहाँ से जो शॉर्ट ब्रांच बनाई थी हमने, तो इन्हें क्या कहा था? इन्हें हमने डेंड्राइट कहा था। आंसर क्या है? ऑप्शन सी, जो क्या करते हैं, इम्पल्स जो है उनको रिसीव करते हैं, सिग्नल को रिसीव करते हैं डेंड्राइट। डेंड्राइट डेंड्रोन क्या है? ब्रांच्ड प्रोटोप्लाज्मिक एक्सटेंशन होता है नर्व सेल का, that propagate the electrochemical stimulation receive from other neural cells to the cell body और सोमा, है ना। तो ये दूसरे सेल से इंफॉर्मेशन रिसीव करके सेल बॉडी तक लेके आते हैं, सेल बॉडी से सोमा भी कहते हैं, of the neurons from which dendrite dendrite project. Electrical stimulation is trans transmitted on to dendrite by upstream neurons usually via the axon via synapse, है ना, which are located at various points throughout the dendritic tree. Next है dash is found only in muscles and it binds to oxygen molecule. तो सिर्फ मसल्स में है और ऑक्सीजन मॉलिक्यूल से बाइंड होता है। Myofibril, sacro, sarcolemma, mitochondria, myoglobin. This is myoglobin. Okay, sarcoplasm refers to, sarcoplasm किसे कहा था? Cytoplasm of the skeletal muscle is known as sarcoplasm. Mitochondria of skeletal muscles sarcosome. Endoplasmic reticulum को सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, मेम्ब्रेन को सार्कोलीमा कहा। नेक्स्ट है dash regulate function of the smooth muscles and cardiac muscles के फंक्शंस को कौन रेगुलेट करेगा? जो इनवॉलेंट्री फंक्शंस होते हैं, इनवॉलेंट्री एक्टिविटीज होती है ना इनकी। Somatic nervous system, nervous system of sensory division, central nervous system या ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम। तो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम जो होता है हमारे स्मूथ मसल्स और कार्डियक मसल्स के फंक्शंस को रेगुलेट करेगा, है ना। Next next sarcoplasmic reticulum refers to, तो हमने जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम था स्केलेटल मसल्स का, तो उसे क्या कहा? सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, है ना। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो जाएगा ऑप्शन सी। अब एक क्वेश्चन जिसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देने वाले हैं। क्वेश्चन क्या है आपका? Muscles that is located in the walls of hollow internal organ. Hollow internal organ की वॉल्स में कौन सी मसल्स बताई? Skeletal muscles, smooth muscles, cardiac muscles, voluntary muscles. इसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे नए हैं तो मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.